हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं soybean की वड़ी का टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता जो झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। तो दोस्तों, इस रेसिपी को बनाने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। और इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने soybean की वड़ी का यूज़ किया है और इससे जो है एक क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता बनाएंगे हम। एक कप लिया है हमने यहाँ पर corn flour यानी कि अरारोट। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। Soybean वड़ी को हम सबसे पहले जो है गर्म पानी में उबाल लेंगे और गर्म पानी हमने गैस पर उबलने के लिए रख दिया है और इसमें आधा चम्मच हमने जो है नमक डाल दिया है। और गर्म पानी हमारा हो चुका है, यानी कि इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है। और इसमें हम डाल देंगे soybean की वड़ी को। और इसको इसमें डालने से आप गैस को जो है तुरंत बंद कर दें। हमें यह ज़्यादा नहीं उबालनी है क्योंकि यह चिपक जाएगी, फूल जाएगी। तो ये हमने रिफाइंड ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए और soybean की वड़ी को हमने अच्छे से निचोड़ने। और ये देखिए हमारी soybean वड़ी अच्छे से खड़ी खड़ी जो है यहाँ पर उबल चुकी है। यह ज़्यादा नहीं फूली है क्योंकि अगर ज़्यादा फूलेगी यह बहुत ही अधिक गल जाएगी। तो इसको बनाने के लिए इसमें डालेंगे हम नमक, लाल मिर्च पाउडर और ये हमारा रहेगा हल्दी पाउडर और ये लिया है हमने garam masala और ये डालेंगे हम इसके अंदर chat masala. और इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे corn flour यानी कि अरारोट। दोस्तों, इस रेसिपी की क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां जा कर के आप चेक कर लीजिएगा कि हमने कितनी बनानी है और इसमें क्या-क्या कितना मिलाना है। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह से। और ये हमारा जो है मिक्स हो चुका है। ये देखिए, यह आपको थोड़ा हाथ आपस में जुड़ा हुआ दिखाई देगा। यह आप हाथ की मदद से अलग कर सकते हैं। और रिफाइंड ऑयल जो है हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जो है एक एक soybean की वड़ी को इस तरह से डाल देंगे। ये देखिए, यह कुछ ही मिनटों में आपका टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा।
अब हम इसको जो है इससे निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पर soybean की वड़ी का टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों, यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।